Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो। आज हम बात करने वाले हैं ऐसे हिडन स्टॉक की जो कि RELIANCE INDUSTRIES का है, लेकिन शायद और बहुत कम लोगों को पता होगा कि ये स्टॉक भी RELIANCE INDUSTRIES का है। स्टॉक 73 एट द रेट 73 ओनली। लेकिन बात ये आती है चाहे RELIANCE INDUSTRIES का हो या फिर टाटाज का हो, अंबानीज का हो, अदानीज का हो, मौका INVESTMENT का कितना है, रिस्क कितना है, that is the most important thing. तो चलिए समझते हैं स्टॉक को। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पे क्लिक करके। अब सीधे आपको इस स्टॉक की तरफ लेके चलते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाने वाला हूं यहाँ पे इस शेयर में RELIANCE INDUSTRIES की हिस्सेदारी। RELIANCE INDUSTRIES LIMITED, आप क्लियर कट देखिए 24.92% हिस्सेदारी RELIANCE INDUSTRIES की अकेले की इस कंपनी के अंदर है। अब, अब ये हिस्सेदारी जब आप देखते हो ना तो ये आती है पब्लिक, यानी कि नॉन इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग के अंदर, पब्लिक के अंदर ये आ रही है। सोचिए जरा, मतलब RELIANCE INDUSTRIES as a public investor यहाँ पे इन्वेस्टेड है, जिसमें रिटेल निवेशकों का अगर मैं हिस्सेदारी देखूं तो बहुत कम रिटेल निवेशक है, 30,000, 31,000। अब आप कहोगे यार ये स्टॉक कौन सा है। अब जब मैं आपको थोड़ा सा प्रमोटर की तरफ लेके चलूं, अकेले RELIANCE INDUSTRIES की हिस्सेदारी अलग-अलग प्रमोटर के अगर आप इंडिविजुअल लेवल पे देखोगे तो उससे कहीं ज्यादा आपको देखने को मिल रही है। लेकिन प्रमोटर की टोटल हिस्सेदारी 34%, RELIANCE INDUSTRIES की 25%, तो टोटल, टोटल मिला के यही आप देख पा रहे होंगे कि 60% के अराउंड तो यही हो गया। अब यहां पे प्रमोटर का जब नाम आप देखोगे, EKTA KAPOOR, तुषार कपूर, आप देख रहे हो ये शोभा कपूर, एंड अब आप सोचोगे यार ये जितेंद्र, EKTA KAPOOR, शोभा, अ, कपूर, ये जो भी पूरी फैमिली है, तो ये स्टॉक कौन सा होगा। बहुत सारे लोग समझ चुके होंगे अब तक, इतने में आते आते इस स्टॉक को समझ चुके होंगे कि कौन सा ये स्टॉक है। यानी कि हम बात कर रहे हैं Balaji Telefilms Limited, alt Balaji original. बहुत सारे टेलीविजन आपने देखा होगा। ये देखिए जरा जितेंद्र, आप देखिए जरा, अब आप सोचोगे हाँ यार ये तो बहुत ही अच्छी चीज है ये स्टॉक तो, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे टीवी सीरियल्स आपने देखे, बहुत सारी चीजें, लेकिन आज हम Balaji टेलीफिल्म्स की डिटेल आपको दिखा रहे हैं। सबसे पहले इसीलिए मैंने RELIANCE INDUSTRIES का नाम आपको दिखाया। कल को अगर कंटेंट की बात आती है कि जियो प्लेटफॉर्म पे सारी चीजें, तो इसका रिलायंस ने ऑलरेडी तैयारी कर रखी है, सोचिए जरा। और यही नहीं, RELIANCE INDUSTRIES पहले से ही इसमें इन्वेस्टेड है बहुत टाइम से। देखिए Balaji टेलीफिल्म्स को अगर मैं देखूं तो 73 का प्राइस है, 738 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइज है।
तो ये मत सोचिए कि जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं ये अपने पैसे को अलग अलग जगह पे थोड़ा थोड़ा पैसा पार्क करके रखती हैं, लेकिन यहाँ पे 25% की हिस्सेदारी मतलब अपने आप में बहुत बड़ा INVESTMENT। और ये मान के चलिए कि किसी भी प्रमोटर, इंडिविजुअल प्रमोटर से कहीं ज्यादा ये हिस्सेदारी है। तो भाई बड़ा मतलब एक कंट्रोलिंग स्टेक में इसको कहूंगा RELIANCE INDUSTRIES का यहाँ पे। बट ये स्टॉक रडार में क्यों आया? जस्ट EKTA KAPOOR जी के नाम पे तो रडार में आया नहीं होगा। इस स्टॉक में के रडार में आने का कारण मैं आपको बताता हूं, वो है टेक्निकल एनालिसिस। और वो टेक्निकल एनालिसिस आती है यहां से। ये देखिए, अब आप, आप कहोगे यार ये तो बहुत ही बढ़िया सिचुएशन है। ये टेक्निकल एनालिसिस, ये मंथली चार्ट है। अगर मैं मंथली चार्ट में इस स्टॉक के बेस को देखूं और बेस से जब लास्ट टाइम पे उठा था उन सारी चीजों को समझने की कोशिश करूं तो आप ये देखिए, ये बेस एरिया देख रहे हो आप, 40 का एरिया, 40 से मैं इसको एक जोन में कहूंगा कि 30 से 40 के अराउंड का ये बेस एरिया। इससे पहली बार भी यहीं पे आके इसने किस तरीके से बेस बनाया था, फिर हाई लो यानी कि प्रीवियस इंपल्स को पार किया, लो डायरेक्ट लो जंप। और अभी के टाइम पे इस स्टॉक को आपके ला, सामने लाने का मकसद बिल्कुल यही एरिया है और ये अंडरस्टैंड करने की बात है, क्योंकि जो पिछली इंपल्स बनी थी वो बहुत ही बढ़िया, उसके बाद अभी इनिशियल लेवल पे हम कहते हैं कि करेक्शन, डीप करेक्शन हो सकती है और एक्चुअल मूवमेंट आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट लेवल की ये करेक्शन जो है वो बहुत ही बढ़िया मौका आपको दे सकती है और ये आपका स्टॉप लॉस इस एरिया में डीप, इसको और इंप्रोवाइज करेंगे छोटे टाइम फ्रेम पे जाके। अब आप कहोगे यार ये तो बहुत ही अच्छी बात है फिर। और रिलायंस का नाम और रिलायंस की अभी मैं अगर बात करूं अर्निंग की, तो आप देख रहे होंगे कि जियो प्लेटफॉर्म, जो जियो प्लेटफॉर्म के ऊपर मेजर INVESTMENT रिलायंस कर रहा है और आने वाले टाइम पे बहुत सारे, मैं कहूंगा कि इस तरीके से तो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर अच्छी INVESTMENT और अच्छा रिटर्न मिलने की भी चांसेस हैं। और क्या रिलायंस ये EKTA KAPOOR जी की इसमें और INVESTMENT यहाँ पे कर सकता है, वो डेफिनेटली आगे की बात है। बट फिलहाल जो हम यहाँ पे सिचुएशन लेके आए हैं यही हमारा मेजर कारण है। लेकिन यहीं तक नहीं रुकेंगे, अब इसको समझेंगे छोटे टाइम फ्रेम पे चल के, यानी कि वीकली लेवल पे चल के। मैं आपको हमेशा स्टॉक को बिल्कुल हर तरीके से आपको कोशिश करते हैं कि उसको आप मैक्सिमम वहां से लर्न कर पाए और वहां से समझ पाए, सीख पाए। तो फिलहाल अगर मैं सिचुएशन देखूं तो ये मान के चलिए कि जो ये इंपल्स बनी थी, सबसे पहले मैं आपको इस इंपल्स के बाद की करेक्शन को समझाने की कोशिश करूंगा। हमने आपको फिब रिट्रेसमेंट के बारे में हमेशा बताया है, फिब एक्सटेंशन के बारे में भी बताया, और हम रेगुलर बेसिस पे आपको कहते हैं कि करेक्शन को अंडरस्टैंड करना is the most important part. और स्टार्टिंग के लेवल पे मैं आपको बार-बार कहता हूं कि जो इंपॉर्टेंट करेक्शन लेवल्स होते हैं वो होते हैं 38%, 50% का लेवल, 61% का लेवल, और इनिशियल लेवल पे आप 70 से लेके 78% की भी करेक्शन की एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं। बट जब ये करेक्शन रिजॉल्व होती है तो ये किस तरीके से बेस पे आपको बेस बनाता हुआ और आपको एक काइंड ऑफ रिवर्सल दिखाएगा। अभी फिलहाल मैं इस करेक्शन की बात कर रहा हूं। पिछली बार जो रैली थी वो बहुत ही खतरनाक थी और थर्टी रुपीज के लेवल से सीधे हंड्रेड रुपीज के लेवल तक ये गई थी। मतलब आपके पैसे को तीन गुना, तीन गुना से भी कहीं ज्यादा। बट करेक्शन आनी थी। अब करेक्शन के लेवल को देखते हैं। देखिए करेक्शन को लेवल को अगर आप देखोगे तो जिस हिसाब से करेक्शन आई है इन रेंजेस तक, ये देख रहे हो आप पर्टिकुलर इस रेंज के अंदर, मैं कहूंगा इस रेंज के अंदर तक करेक्शन आई है 50 से 60 एरिया। इसका मतलब जब ये भागा, बहुत सारे ऑर्डर्स इस एरिया में अभी लोग इंतजार कर रहे थे। लोग कौन? बड़े पैसे वाले लोग, यानी कि स्मार्ट मनी इंतजार कर रही थी, आओ भाई नीचे आओ, हमारा बाइंग रेंज इस स्टॉक को 50 से 60 का एरिया है, आप नीचे आओ, हम और खरीदेंगे। तो price is the most important part. अगर आप वीकली चार्ट पे देखो इस पूरी बाइंग के दौरान का वॉल्यूम, फिर इस करेक्शन के दौरान का volume in comparison to the buying बिल्कुल नेग्लिजिबल, फिर इन ब्लू कैंडल्स का वॉल्यूम आप देख सकते हो, ये देखिए, फिर अभी रिसेंटली इस वॉल्यूम को देखिए। अगर आप रिसेंट वॉल्यूम को देखोगे, इस वॉल्यूम को और इस करेक्शन वॉल्यूम में सब कुछ खत्म, फिर से वॉल्यूम, तो आपको लगेगा इस बड़ी इंपल्स के कंपैरिजन में अब जाके स्मार्ट मनी का मूवमेंट बड़ा खतरनाक हुआ है। यानी कि ये जो रेंज है ऑलमोस्ट मैं कहूंगा अभी रिसेंट जो जंप हुए हैं न केवल 50 से 60 बल्कि 70 एरिया तक भी, अब जो स्मार्ट मनी वाले लोग हैं वो और इस एरिया में पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट करने को तैयार है। तो क्या ये समझा जाए कि जो ये 100 रुपए के लेवल से 50 से 60 रुपए तक की जो करेक्शन यहाँ पे आई थी 50-60% की, ये इंपॉर्टेंट करेक्शन है। नाउ इसको क्लियर करते हैं और देखते हैं। ये लेवल आप देखो, देख रहे हो पार्ट को लो, देख रहे हो इस पार्ट को, आपको कहोगे कि ये क्या बन गया। आप यहाँ पे सोचोगे कि ये तो भाई हमारी जो सिचुएशन बन रही है वो काइंड ऑफ रिवर्स, आपका inverse head and shoulder kind of चीज बन रही है, यानी कि ये ब्रेकआउट आएगा तो बड़ा मजबूत, और ब्रेकआउट के बाद पुल बैक आ जाए तो और भी मजा आ जाए। तो इसीलिए तैयारी, मतलब आगे की तैयारी। और आप देखिए जब ये ब्रेकआउट यहाँ पे आएगा, क्योंकि वॉल्यूम खतरनाक दिख रहा है, तो भाई सक्सेस के चांसेस। और पिछली बार 200 के सपोर्ट वीकली का, अ, लेवल ये है, 200 ने रेजिस्टेंस का काम किया था। डेफिनेटली आपकी एक्सपेक्टेशन जरूर होनी चाहिए कि इस बार भी ये रेजिस्टेंस का काम करे, क्योंकि अगर ये रेजिस्टेंस का काम करता है तो आपको क्या मिलेगा, पुल बैक।
अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, देखिए अगर आप पिछले साल कई सालों के ट्रेड्स उठा के देखें, ब्रेकआउट, ब्रेकआउट में एक इशू होता है, आपको ऐसा लगता है कि यार ब्रेकआउट जो है वो फेक आउट भी हो सकता है, बट अगर आप ब्रेकआउट के बाद पुल बैक आपको देखने को मिल जाए तो आपको जो सांत्वना मिलेगी, और पुल बैक विद वॉल्यूम, मैं कहूँगा कम volume, less volume in comparison to the breakout, आप कहोगे भैया मजा आ गया। मतलब अब आप ओवरऑल देखिए वीकली पे impulse, correction, pull, breakout, correction, rally, सोचिए। अब मैं आपको ये पूरा का पूरा सिंगल पॉइंट ऑफ व्यू नहीं, देखिए पूरी पूरी एक अप्रोच जो है पूरी प्रोसेस के हिसाब से चल रहा है। अब आप कहोगे यार अगर मैं यहाँ पे एंट्री करता हूँ, अभी से 73 के अराउंड एंट्री कर लेता हूँ तो मेरा स्टॉप लॉस तो इस एरिया में बैठता है डीप वाला, और, अ, डेली पे जाके मैं इसको और इंप्रोवाइज कर सकता हूँ डेफिनेटली। लेकिन अगर आप पुल बैक पे, अब पुल बैक पे जब आप एंट्री करोगे तो आपको पता है ये नीचे यहाँ पे आ सकता है, या तो आप प्रॉफिट बुकिंग करोगे इस एरिया में कि दोबारा एंट्री कर लेंगे फ्रेश, या फिर पोजीशन साइज यहाँ पे और बढ़ा सकते हो। और पुल बैक की जो बेसिक डेफिनेशन आपके साथ शेयर की गई है कि वॉल्यूम कम होना चाहिए, तो फिर मजा आ जाता है। अगर वॉल्यूम कम होता है तो फिर आती है बड़ी रैली, और फिर का टारगेट आपको हो गया यार 75 से अगर देखा जाए 100 को भी ये टच कर ले, 100 को भी अगर ये टच कर ले तो मजा आ जाए। और टारगेट के परसेंटेज की अगर मैं बात करूं, 75 करंट लेवल जो आपको देखने को मिल रहा है 73, 75 या पुल बैक के बाद इस एरिया में या थोड़ा ऊपर भी आ जाएगा, तो 100 के लेवल तक आपको ऑलमोस्ट 30 से 40% के अराउंड का रिटर्न बनता है। क्या कम है 30 से 40%? बट अगर ये करेक्शन यहाँ पे रिजॉल्व होती है, अगर मैं फिब टूल यहाँ पे ले लूँ टारगेट के लिए, तो फिब टूल अगर मैं टारगेट के लिए ले लूँ मंथली के हिसाब से, अगर इंपल्स करेक्शन इंपल्स को हम देखते हैं तो टारगेट देखिए आपका 1.61% हम बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से एक आइडियल टारगेट की अगर बात करें तो 170 की रेंज में ये जा रहा है, जो कि करंट लेवल से काफी ऊपर 100 पॉइंट्स ऊपर है। परसेंटेज वाइज देखूं तो करंट लेवल से 170 की रेंज 134, 130%, 120% का रिटर्न दे रही है with the risk of negligible. आप कहोगे यार ये तो बहुत ही कम रिस्क है, मतलब 10 रुपए का रिस्क और गेन 100 रुपए का, वन इज टू टेन का रिस्क रिवॉर्ड, मजा है कि नहीं है देखिए। लेकिन सबसे पहले रिस्क को कैलकुलेट कीजिए, रिस्क को समझिए। मैं आपको यही कहूंगा कि ये जो चीजें हम आपको बताते हैं यहाँ पे, आपको मार्केट में खुद इन चीजों को ट्राई करना है, उसके बाद ही इन चीजों को इंप्लीमेंट करना है। और आप खुद देखिए कि रिस्क मैनेजमेंट कितना इंपॉर्टेंट है, आप खुद जानते होंगे इसके बारे में। और यहाँ पे सपोज मेरा, मैं थाउजेंड रुपीज का मैक्सिमम लॉस इस इन्वेस्टमेंट में ले सकता हूं, तो मैं खाली 100 शेयर के साथ जाऊंगा और 100 शेयर के साथ मेरा गेन कितना है 10,000 का, और मेरा रिस्क कितना है मुझे पता है, मेरा रिस्क यहाँ पे है कि मात्र और मात्र हजार रुपए का। अगर चीजें मेरे अगेंस्ट जाती हैं तो मेरा हजार रुपए का ही लॉस होगा, जो कि मुझे इन्वेस्टमेंट से पहले ही पता है। चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए। प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching video.